नमुश्कार मुप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है यूर के लिए ऐसी के लिए एक पद और अन्य पिछरावर के अभिर्थियों के लिए आरक्षित है अगला जो पद है वो वाशर्मान के लिए है जिसके लिए कुल एक रिक्तियां है जो की अन्य पिछ्णाबर के अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित है इसक्रम में तीसरा जो पद है वो बारबर के लिए है जिसके लिए तीन पद रिक्त है UR के लिए एक पद, SC के लिए एक पद और OBC के लिए एक पद आरक्षित है इसी तरह चोथा जो पद है वो सफाईवाला के लिए है उसके लिए कुल मिलाकर तीन पद रिख्थ हैं जुसमें SC, ST और OBC प्रत्ते के लिए एक एक पद आरक्षित है इस क्रम में अगला जो पद है वो कार्पेंटर के लिए है जिसकी रिक्तियों की संख्या एक है जो अनारक्षित है अब अगर पे स्केल की बात करें तो कुक और कार्पेंटर के पद के लिए वेतनमान पे माट्रिक्स 19,900 से 63,200 के अनुसार निर्धारित की गई है तो वहीं वाशरमान, बारबर और सफाईवाला के पद के लिए निर्धारित वेतनमान रुपे 19,900 से 63,200 है अब बात आती है उम्रसीमा की तो सभी पदों के लिए 18 से 25 साल के उम्रसीमा निर्धारित की गई है आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए उपरी उम्रसीमा में सरकारी नियामानुसार छूट दी जाएगी आपको बता दे कि OBC को 3 वर्ष, SC को 5 वर्ष, ST को 5 वर्ष की छूट उपरी आयू में दी जाएगी अब बात आती है सेक्षनिक योगिता की सभी पदों के लिए आवश्यक निर्धारित योगिता मैट्रिक है और सम्मंधित ट्रेड का अच्छा ज्यान होना चाहिए बारबर और सफाई वाला पद के लिए एक साल का कारे अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी को प्रात्मिक ताधी जाएगी कार्पेंटर पद के लिए माट्रिक के अतिरिक्त सम्मंधित ट्रेड में आईटियाई का योगिता भी आवश्यक है चैन प्रक्रिया की बात करे तो अभ्यर्थियों का चैन रिटन टेस्ट और सम्मंधित ट्रेड का स्किल टेस्ट के आधार पर किया जाएगा अब बात आती है आवेदन की तो इच्छोक और सुयोग्य अभ्यर्थी अपना आवेदन निर्धारित प्रारूप में फोटोग्राफ और सभी आवश्यक दस्तावेजों की सत्यापित प्रतिलीपी सनलगने करके भेज सकते हैं आवेदन पत्र डाग द्वारा रजिस्टर्ड या स्पीड पोस्ट के द्वारा भेज सकते हैं वहीं अगर हम एड्रेस की बात करें तो पुर्ण रूप से भरे गए आवेदन पत्र को भेजने का पता है दबिहार रेजिमेंटल सेंटर दानापुर क्यांत पिन 801-03 कारियाले में आवेदन प्राप्त की अंतिम तारिख 13 मई 2022 नरधारित है विस्तरित जानकारी और आवेदन प्रारूप के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक पर क्लिक करें वहीं आधिकारिक वेबसाइट के लिए आप www.indianarmy.nic.in पर जाकर चेक कर सकते हैं इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बसिता ही तब तक के लिए धन्यवाद